Hello friends, welcome to our YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं biology का इंपॉर्टेंट टॉपिक्स class 12th का term 2 exam के प्रोस्पेक्टिव से। तो आपको ये वीडियो लास्ट तक देखनी है क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि अब बहुत ही ज़्यादा कम टाइम रह गया है। आपके प्री बोर्ड भी अब थोड़े ही दिन में स्टार्ट होने वाले हैं class 12 के, इसलिए अब आप लोग जो है अच्छे से पढ़ाई करना स्टार्ट कर दो। अगर आपने पहले अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप आज से ही स्टार्ट कर सकते हैं। जो जो टॉपिक मैं इस वीडियो में बताऊँगी अगर आप उसको कर लेते हैं तो आपके बहुत अच्छे खासे मार्क्स आ जाने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर हम पहली बात करें कि term 2 exam में जो आपका पहला चैप्टर exam में आएगा that is your chapter number 8 human health and disease वाला चैप्टर। तो इसमें आखिरकार ऐसे कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिसको आपको अच्छे से करना है, ठीक है। तो फर्स्ट है आपका pathogen parasite causing human disease and their control, control. तो जितने भी आपके पैथोजन हैं और जो पैरासाइट्स हैं उनके पीछे, तो आपको उन सबके नाम पता होना चाहिए। जितनी भी बीमारियां जो है वो एनसीईआरटी में मेंशन है उतनी बीमारियां एटलीस्ट आपको अच्छे से पढ़ लेनी है, उनके जितने भी सिम्टम है वो सारा कुछ पढ़ लेना है। जो बेसिक कॉन्सेप्ट है इम्यूनो, इम्यूनोलॉजी का, पैसिव इम्यूनिटी और एक्टिव इम्यूनिटी में क्या डिफरेंस है, उस वाले जो सेक्शन को आप अच्छे से कवर कर लेंगे। इसके अलावा जो वैक्सीन है, कैंसर, एचआईवी एंड एड्स के लिए जो पर्टिकुलर पर्टिकुलर टॉपिक दिए गए हैं उनको भी आप अच्छे से कॉन्सेप्चुअली समझेंगे, क्योंकि आपको पता है कि exam का लेवल थोड़ा सा बढ़ चुका है। जब तक आप चीज़ों को समझने की कोशिश नहीं करेंगे तब तक आपके मार्क्स नहीं बन पाएंगे। अगर आप लोगों को दिक्कत है तो मैं चैप्टर नोट्स तैयार करके भी आपको चैप्टर को समझा सकती हूँ, जिससे कि आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आ जाएगा। उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्या है कि एडोलेसेंट वाला टॉपिक आपको अच्छे से पढ़ लेना है। एंड इसके अलावा ड्रग्स एंड अल्कोहल एब्यूज़ के पीछे जितने भी कारण होते हैं एंड स्पेशली अल्कोहल का भी एक सेक्शन दिया गया है जिसकी वजह से लीवर एंड ऑल ख़राब हो जाता है, सिरोसिस की कंडीशन हो जाती है, तो वो वाला थोड़ा सा जो है हल्का हल्का आपको पढ़ लेना है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बेसिकली जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो आपका ये वाला सेकेंड वाला टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट चैप्टर की अगर मैं बात करूँ, chapter number tenth microbes in human welfare, तो इस चैप्टर में जितने भी house hold food processing foods होते हैं जो कि माइक्रोब्स की मदद से बनाए जाते हैं वो सारा कुछ आपको पढ़ लेना है। इसके अलावा इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन जितने भी होते हैं माइक्रोब्स के थ्रू उसको पढ़ना है। सीवेज ट्रीटमेंट में आखिरकार माइक्रोब्स का क्या रोल प्ले होता है वो पढ़ना है, और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट में इसको मान के चलिए, ये वाला टॉपिक कोई भी बच्चा स्किप नहीं करेगा। नेक्स्ट जो आपका टॉपिक है energy generation and microbes as a bio control agent and bio fertiliser, ये वाला टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही छोटा टॉपिक है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इस टॉपिक को बच्चे इग्नोर कर देते हैं। आपको इग्नोर नहीं करना है क्योंकि मैंने आपको बता दिया है कि आपको क्या-क्या चीज़ों पे ज़्यादा फोकस बना के चलना है। नेक्स्ट जो टॉ-, टॉपिक आपको करना है that is your antibiotic production and उसके यूज़। जितने भी एंटीबायोटिक हैं उनके कैसे प्रोडक्शन किए जाते हैं एंड उसका क्या यूज़ होता है, अ, कौन-कौन से एंटीबायोटिक्स का किस लिए यूज़ किया जाता है, ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपको करके जानी है।
नेक्स्ट जो चैप्टर आपके exam में आ रहा है that is your chapter number 11 biotechnology principle and processes वाला चैप्टर। इस चैप्टर में जो आपको करना है tools of recombinant DNA technology के जितने भी टूल्स होते हैं उसको आप अच्छे से पढ़ेंगे। इस चैप्टर को हर बच्चा समझने की कोशिश करेगा, रटेगा तो कोई भी नहीं क्योंकि बहुत ज़्यादा टेक्निकल चैप्टर है, ठीक है। बायोरिएक्टर के बारे में पढ़ लेना, जिस बच्चे को नहीं समझ में आई ये चैप्टर तो बायोरिएक्टर वाला जरूर टॉपिक पढ़ लेना, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग पढ़ लेना, बहुत ईजी पीजी है, थोड़ा सा एकदम छोटू सा टॉपिक है, इसको जरूर से जरूर पढ़ लेना। नेक्स्ट जो चैप्टर है चैप्टर नंबर 12 बायोटेक्नोलॉजी एंड एप्लीकेशन, ये वाला जो चैप्टर है इसमें जिन चीज़ों पे आपको ज़्यादा ध्यान देते हुए चलना है, फर्स्ट टॉपिक है application of biotechnology in health and hygiene, कि आखिरकार हेल्थ में किस तरीके से हम बायोटेक्नोलॉजी का फ़ायदा उठा रहे हैं, ये वाला टॉपिक आपको करना है। ह्यूमन इंसुलिन के बारे में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, हर बार question आता है इंसुलिन से, तो इसको ज़रूर कर लेना। और वैक्सीन प्रोडक्शन वाला टॉपिक फिर भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंसुलिन पे ज़्यादा फोकस करके चलना क्योंकि इंसुलिन वाला ना मतलब एग्जामिनर पूछेगा ही पूछेगा और ये वेरी इंपॉर्टेंट है। स्टेम सेल की टेक्नोलॉजी पढ़ लेना, आपकी एनसीईआरटी में बहुत ज़्यादा डिटेल्ड वे में नहीं है, लेकिन फिर भी एनसीईआरटी थोड़ा सा बाहर जाके आप पूछ रही है क्वेश्चंस वगैरह exam में, तो थोड़ा सा ये भी पढ़ लेना। जीन थेरेपी वाला जो टॉपिक है वो वेरी इंपॉर्टेंट है आपके exam के लिए, तो इसको बहुत ही अच्छे से आपको कर लेना है। इसके अलावा जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स है, जैसे बीटी क्रॉप है, ट्रांसजेनिक एनिमल है, बायोपायरेसी है, पेटेंट, ये वाला टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट लिख दिया। ये वाला टॉपिक किसी भी बच्चे को इग्नोर नहीं मारना है किसी भी कीमत पे। नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 13 आपके exam में आ रहा है, ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन। इस चैप्टर में जिस चीज़ पे आपको ध्यान देना है, हैबिटेट एंड नीके में क्या डिफरेंस है, ये question आपसे पूछा जा सकता है और प्लीज़ करके हर बच्चा अच्छे से डिफरेंस याद करके जाएगा। पॉपुलेशन एंड इकोलॉजिकल अडेप्टेशन क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इस चैप्टर का टॉपिक है that is your population interaction, बहुत इंपॉर्टेंट है। कंपटीशन, प्रेडेशन, पैरासिटिज्म वाला टॉपिक इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जहाँ से question बनने ही बनने हैं। एलेंस रूल है, जितने भी टाइप के इंटरेक्शंस वगैरह एनसीईआरटी में एग्जाम्पल के थ्रू दिए गए हैं वो सब कुछ आपको पढ़ना है। पॉपुलेशन एट्रीब्यूट्स जितने भी हैं, ग्रोथ रेट क्या होता है, बर्थ रेट, डेथ रेट, वैसे तो बचपन से पढ़ते आ रहे हो, फिर भी एक बार ध्यान से पढ़ लेना क्योंकि कई बच्चे इग्नोर मार देते हैं और एग्जामिनर जब पूछता है तो उनके तोते लाल हो जाते हैं, तो ये कंडीशन आपके साथ नहीं बननी चाहिए। एज डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, you should know guys, you should know everything. Next जो आपका चैप्टर है चैप्टर नंबर 15, that is the biodiversity and conservation. So इस चैप्टर में पढ़ोगे कॉन्सेप्ट ऑफ बायोडाइवर्सिटी की बायोडाइवर्सिटी क्या होती है, किस किस लेवल पे बायोडाइवर्सिटी होती है, ठीक है, वो वाला टॉपिक जरूर पढ़ लेना। पैटर्न ऑफ बायोडाइवर्सिटी पढ़ लेना कि बायोडाइवर्सिटी कैसे कैसे जब हम एल्टीट्यूड पे जाते हैं तो बायोडाइवर्सिटी जो है वो आपकी, अ, बढ़ती है कि घटती है, ये पढ़ लेना। और इसके अलावा जो इक्वेटर है उससे अगर दूर जाएंगे तो घटेगी कि बढ़ेगी, ये पैटर्न आपको पढ़ना है। बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन, अ, कैसे कर सकते हैं ये पढ़ लेना। हॉटस्पॉट का जो नाम है वो याद कर लेना।
इंडेंजर्ड ऑर्गेनिज्म जितने भी हैं उनके नाम याद कर लेना। रेड डेटा बुक क्या होता है, एनसीईआरटी में इतना मेंशन नहीं है, फिर भी ढंग से पढ़ लेना। Biosphere reserve, national park, sanctuaries and जो रामसर साइट्स होती हैं इनके बारे में अच्छे से पढ़ लोगे, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मैंने वी आई इसलिए लिख दिया है। तो इन सभी टॉपिक्स पे आपको अच्छे से कमांड करते चलना है जो टॉपिक्स मैंने आपको बताए हैं, और बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। मैं आपको अभी important question और भी बहुत सारे वीडियो प्रोवाइड करूंगी, लेकिन अगर आपको कोई पर्टिकुलर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, इसके लिए कोई भी प्रॉब्लम की बात नहीं है। आपकी डिमांड ज़रूर से ज़रूर मैं पूरी करने की भी कोशिश करूंगी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना प्लीज़ करके, एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि जैसे ही मैं नई वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जाए। Thank you, thanks for watching my video.